हर नई गाड़ी पर हमें और आपको अंग्रेजी के दो अक्छर दिखाई देते हैं एक होता है A और दूसरा F लेकिन कुछ लोगों को ये सिर्फ और सिर्फ हमेशा अक्छर ही दिखाई देते हैं ये कभी इनके मतलब को नहीं समझ पाते और नाहीं कभी समझने की कोशिश करते हैं तो आज हम आपको बताएंगे गाड़ी पर लिखे A और अबलिक F का मतलब तो गाड़ी पर लिखे A.O.F की जानकारी उन लोगों के लिए है जिन्हों ने अपने ग्यान के कपाट बंद कर रखे हैं इसका पाट बंदी से कुछ गलत मत समझें दरसल हमारी सोच ही ऐसी होती है कि हम सिर्फ और सिर्फ अपने मतलब की चीज़ों से ही मतलब रखना पसंद करते हैं इसलिए अब आप इस सवाल का जवाब अच्छी तरह से जान लें और याद कर लें ताकि आप ये ग्यान किसी और को बांट सकें दरसल मोटर वाहन अधिनियम 1989 के तहत हर गाड़ी का पंचिकरन होना आवश्यक होता है यदि यह रजिस्टेशन नहीं होता तो गाड़ी कैर कानूनी मानी जाती है जिसके लिए आप पर कानूनी कारवाई की जा सकती है ऐसे में गाड़ी पर लिखे A अबलिक F का मतलब होता है एपलाइट फॉर मतलब अगर ये किसी गाड़ी पर लिखा है तो वह गाड़ी नई है और उसके मालिक ने उसके रजिस्टेशन के लिए आर्टियो आफिस में अरजी डाल रखी है लेकिन नियमों के अनुसार ये जूट केवल साथ दिनों के लिए दी जाती है जिसके बाद अगर आप A.F गाड़ी चलाते हैं तो आपका चालान काटा जा सकता है तो अन्त में आपको एक बार फिर बताते चलें कि गाड़ी पर लिखे A.F का मतलब होता है एपलाइट फॉर और अधिक रोचक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें